दोस्तो परफेक्ट क्लीनिंग तभी होगा जब डाइलूशन परफेक्ट होगा और यही गोल है हमार दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं डाइवर्सी के क्लीनिंग केमिकल्स के बारे में जो रूपकेर सिरीज में आते हैं दोस्तो प्लीनिंग से जुड़े आने वाले आगले वीडियोज देखने के लिए चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन भी दवादें दोस्तो वीडियो आखिर तक जरूर देखे कैसे डाइवर्सी के क्लीनिंग केमिकल्स को इफेक्टिवली इस्तमाल करें तो दोस्तो चले जानते हैं डाइवर्सी के रूम केर सिरीज के बारे में । तसकी R1 बातरूम क्लीनर कम सैनिडाइजर यह 5 लिटर क्ल्रयान के पैंक्म में आता है यह बातरूम सरपेस क्लीनर है बातरूम में लगये टायल्स बेसिंग, टर्ब, सिंग, फ्लोर की टाइल्स और फिटिंग्स की क्लीनिंग के लिए प्रभावी केमिकल है टास्की आरवन, मार्बल और ग्रेनाइट पर भी उपयों के लिए सुरक्षिक है दाइलूशन कम गंदी सता के लिए 10 यमल सोलूशन एक लिटर पाने में ज्यादा गंदी सता के लिए या डिस इन्फेक्षन के लिए 30 यमल सोलूशन एक लिटर पाने में इसे कैसे इस्तिमाल करे स्प्रे बोटल का ट्रिगर निकल कर बोटल में जरुद की आनुसर टास्की आरवन सोलूशन ले और उसे साप पाने से डाइलूट करे और ट्रिगर लगाकर उसे आच्छे से फिट करे स्प्रिट ट्रिगर का नोजल बंद करके उसे आच्छे से हिला कर पानी में मिक्स कर ले और इसे डारेट स्प्रे करने के बाद 2-5 सेकंड इस केमिकल को सता पर रहने दे और जरूरत है तो स्क्रबर से स्क्रब करे और ट्राइ कपड़े से साप करे बहतर रिजल्ट के लिए माइक्रो फैबर डेस्टर इस्तमाल करे टास्कर प्वान जनरल इनफरमेशन फोर्म, लिक्वीड, अलडर, बहुत ख़्यूदीर, कललर, क्लियर ओरेंज, डेन सिटी, 25 celsius 0.98 to 1.03 इसका pH है 10 to 12 एक परसेंट सोलुशन का यह तुरंत ही दाग धबबो को निकाल देता है यह सभी प्रकार की washable surface पर सेफ है और इसमें आनंददाई की room care fragrance देता है टास्की R1 जैसा ही diversity क्या और एक product है उसका नाम है टास्की R9 जो bathroom cleaner तो है ही उसके अलवा यह hard water cleaner भी है तो दोस्तो टास्की R9 यह टास्की R1 जैसा ही काम करता है लेकिन इसका एक additional feature है जो की hard water के लिए बहुत ही effectively काम करता है और bathroom को प्रभावी रूप से साप करता है जैसे की टास्की R1 काम करता है टास्की R9 भी पाच लिटर क्यान के पैकिंग में आता है इसका dilution है 50-100 ml एक लिटर पाने में इसे कैसे इस्तमाल करें जरुरत के अनुसर solution को spray bottle में dilute करें और टास्की R1 जैसा इस्तमाल करें R9 के रेकुलर इस्तमाल से hard water के दाग निकल कर भैतर सपाई देता है और यही additional feature है इसका general information इसका form liquid है order थोड़ा बहुत खुश्बुदार color clear violet density 25 Celsius 1.015 to 1.03 इसका pH है नीट 2.2 to 2.8 इस सभी प्रकार के washable bathroom surfaces पर सेफ है इसके इस्तमाल से pleasant fresh room care fragrance आता है टास्की R2 हाइजेनिक hard surface cleaner यह 5 लिटर क्यान और 1 लिटर packing में आता है दोस्तो टास्की R2 एक concentrate all surface cleaner और हाइजेनिक cleaner है इसका इस्तमाल hard surfaces टीवी cabinets, photo frames, telephone, glass और mirror के लिए इस्तमाल किया जाता है इसका dilution है hard surface के लिए 20 ml to 50 ml solution एक लिटर पाने में ग्लास के इस्तमाल के लिए 10 ml से 20 ml solution एक लिटर पाने में इसे कैसे इस्तमाल करें दोस्तो एक all purpose cleaner है इसका इस्तमाल floor cleaning, glass cleaning, floor like Italian marble और granite पर भी कर सकते हैं छोटी area की इस्तमाल के लिए जैसे कि हमने देखा spray bottle का trigger निकल कर bottle में solution ले और उसे साब पाने से dilute करें डायलूट करने के बाद trigger लगा कर अच्चे से फिट कर ले और spray trigger का nozzle बंद करके उसे अच्चे से हिला कर mix कर ले और cleaning cloth के उपर spray करके उससे ही wipe करें दोस्तों ध्यांड रहे इस chemical को direct spray नहीं करें इसे cleaning cloth के उपर spray करके उससे ही wipe करें और कपडे को साब पानी में डूब कर कपडे को अच्चे से निचोड ले और उस सता को साब कर ले बहतर रिजल्ट के लिए dry microfiber कपड़े से बफ करें दूस्तों microfiber duster dry और wet cleaning के लिए बहुत ही effective cloth है बड़े area के wet cleaning के लिए टास्की R2 को wet mopping या scrubber machine में भी यूज कर सकते हैं bucket या ringer trolley में साब पानी ले और जरूरत के आनुसार टास्की R2 solution का dilution करके wet mopping करें बहतर result के लिए dilute किये हुए solution को squeezy bottle में लेकर sprinkle करें इससे साब chemical सब जगा apply होगा और cleaning perfect होगा अगर टास्की R2 machine में इस्तमाल कर रहे है तो bucket में solution का dilution करके अच्छे से mix कर ले और scrubber machine के tank में डाल दे इससे chemical अच्छे से mix होगा और बहतर result देगा scrubber machine से scrub करके wet vacuum से vacuuming कर ले general information form liquid order थोड़ा भहुत खुशबुदार color clear bluish green density 25 celsius 0.95 to 1.08 इसका pH value है 1% solution का 9.5 to 11 task की R2 सभी washable surface पर उप्योग के लिए सुरक्षित है यह तुरंद ही दाग दब्बो को निकाल देता है और इसके इस्तमाल से pleasant fresh room के fragrance आता है आर्ट्री ग्लास क्लीनर यह पाच लिटर क्यान और एक लिटर के पैकिंग में आता है टास्की R3 एक concentrated glass cleaner है जो की glass mirrors glass display cases पर इस्तमाल के लिए उप्योगी है इसके dilution है 20 ml से 50 ml solution एक लिटर पानी में इसे कैसे इस्तमाल करें छोटे size की glass पर इस्तमाल के लिए टास्की R3 का solution एक spray bottle में लेकर उसे साप पानी से dilute करके mix कर ले और साप कपड़े पर spray करके इस्तमाल करें बहतर result के लिए microfiber कपड़ा इस्तमाल करें glass या mirrors को ज्यादा चमकाने के लिए साप सुके microfiber कपड़े से बफ करें बड़े size के glass पर इस्तमाल के लिए टास्की R3 को glass cleaning bucket में dilute करके इस्तमाल करें general information form liquid order थोड़ा भहुत खुशबुदार color clear blue density 25 celsius 0.9821 इसका pH value है 1% solution का 6.5 to 7.5 टास्की R3 सभी washable surface पर उपयोग के लिए सुरक्षित है इसके इस्तमाल से pleasant fresh room के fragrance आता है टास्की R4 furniture maintainer यह एक बहुत ही अच्छा furniture polish और maintainer है यह पाच लिटर क्यान के packing में आता है टास्की R4 ready-to-use product है जिससे wooden surface, table, chair और wooden furniture को चमकाने के लिए design किया गया है यह एक ready-to-use product होने के कारण इस solution में पानी mix ना करें इसी कैसे इस्तमाल करें टास्की R4 को spray bottle में निकालने से पहले उस furniture polish को यानी R4 की can को अच्छे से shake करके bottle में निकालकर साब कपड़े पर spray करके इस्तमाल करें ज्यादा shine के लिए dry कपड़े से buff करें दोस्तो द्यान रहे अब furniture polish कभी भी यूज़ करो तब spray bottle या can को shake करके इस्तमाल करें इससे chemical अच्छे से mix होके result बहुत ही effective लियाते हैं दोस्तो आरफोर को liquid order थोड़ा भूद कुश्बुदार color opaque white density 25 celsius 0.9 to 1.02 इसका pH value है 1% solution का 6.5 to 7.5 टास्की आरफोर फरनिचर मेंटेनर जो फरनिचर को प्रोटेक्ट करके उसकी लाइप बढ़ाता है और इसके अलावा चमकाता भी है इसके इस्तमाल से pleasant fresh room care fragrance आता है टास्की आरफाइब एर फ्रेशनर आरफाइब ये पाच लिटर क्यान के पैकिंग में आता है आरफाइब एक water-based air freshener liquid है इसकी खुश्बु मन मोहक है इसके इस्तमाल से गंदी smell का खात्मा करके pleasant fresh room के fragrance फैलाता है टास्की आरफाइब को guest room banquet halls और IC room जहां बहुत ही गंदी smell आ रही हो जैसे कि washroom या तंबाकू का order ज्यादा आ रहा हो आरफाइब के इस्तमाल से गंदी smell का खात्मा करके अच्छी मन होग खुश्बु को फैलाता है यहाँ एक ready to use freshener है इसे बिना पाने mix किये इस्तमाल करें इसे गैसे इस्तमाल करें टास्की आरफाइब को spray bottle में भर कर स्प्रे करें ध्यान रहे नोजल उफर की तरफ रख के स्प्रे करें इससे एर फ्रेशनर हावा में खुल मिल जाएगा और आच्छी खुश्बू पहिलाएगा इसका जनरल इंफोर्मेशन है फॉर्म लिक्वीड और थोड़ा भूत खुश्बूदार कलर टांस्लूशन पिंक डेंसिटी 25 सिल्चियस 0.95 टू 1.05 इसका पी एच वैल्यू वन परसंट सोलूशन का है 6.5 टू 7.5 यह तुरंत ही हावा में खुल मिल जाता है और गंदी स्मेल का खत्मा करके हावा को डियोड राइस करता है इसके इस्तमाल से प्लेजन फ्रेश रूम केर फ्रेग्रेंस आता है टास्की आर्शिक्स टॉयलेट बाउल क्लीनर यह 5 लिटर कैन और 500 एमल बोतल के पैकिंग में आता है टास्की आर्शिक्स को टॉयलेट बाउल या इस्तमाल कर सकते हैं यह एक हाई इफेक्टिव हैड्रो क्लॉराइड आइसिट से बना है जो इरिनल्स या टॉयलेट बाउ उनको प्रभावी रूप से साप करके उसके उपर का ग्लेज बनाए रखता है साधारन आइसिट के इस्तमाल से फर्स तो खराब होगा ही और बात्रूम में लगे स्टेनले स्टील के नल भी सढने लगेंगे तो दोस्तों ध्यान रहे इंग चीजों का और अपने पिंग टीम को भी इससे वाकियात कराए यह चीज उनको बताना बहुत ही जरूर है क्योंकि एक आदमी की गलती से पूरी टीम का नाम खराब हो सकता है तास्की आर्शिक्स के रेगिलर इस्तमाल से टॉयलेट बाउल या इर्नल्स के उपर के स्टबन स्टेन निकल जाएंग कि ओर लाएम स्केइल भी डिपॉजिट नहीं होगा और टॉयलेट बाउल स्पार्कलिंग शायन होगा तास्की आर्शिक्स एक रेडिट वीज टॉस टॉयलेट कीनर लिक्विड है इसे बीना डालूट किये इस्तेमाल करेजान इसे कैसे इस्तेमाल करेजान इसां तास्की आर्शिक्स के इस्तमाल से पहले टॉयलेट में या यूरिनल्स में फ्लेश करे और उसके बाद टॉयलेट रीम के नीचे आर्शिक्स के बोतल को हालके से स्कुईज करके टॉयलेट ट्लीनर को अपलाई करें उसके बाद टॉयलेट ब्रश से आर्शिक्स को टॉयलेट बॉल या यूरिनल के उपर आच्छा सा लगाकर स्प्रेड करने के बाद पास से दस मिनिट तक स्प्रेड किया हुआ केमिकल को वैसे ही रहने दे और डबलू सी ब्रश से स्क्रब करें अगर ज़रूरत है तो सौप् दोस्तो एक बहुत ही इंपोर्टन बात जो कि टास्की आर्शिक्स को स्टेनलेस टील या एसिड सेंसिटिव फ्लोर पर एक्जामपल इन्याबल या मार्बल पर बिलकुल इस्तमाल नहीं करें अगर गलती से एक बून भी टॉलेट क्लीनर की उसके उपर गिर जाए तो तु कोई भी दूसरा केमिकल मिक्स करके बिलकुल भी ना इस्तमाल करें जन्रल इन्फोर्मेशन फॉर्म बिकस लिक्विड और थोड़ा बहुत कुश्बुदार कोलर डार्क ब्ल्यू डेंसिटी 25 सेल्चियस 1.01 टू 1.04 इसका पी एच वाल्यू है फ़न पर्सेंट सॉलेशन का पी एच लेज देन एक्वल टू 2. टास्की आर्शिक्स यह टॉयलेट के बैक्टिरिया को खतम करके टॉयलेट और इरुड़नल्स को स्पार्कलिंग शाइन देता है इसके इस्तमाल से प्लेजन फ्रेश रूम केर फ्रग्रेंस आता है टास्की आर्शिक्स यह 5 लिटर क्यान के पैकिंग में आता है आर्शिक्स एक कॉंसेंट्रेटर इफेक्टिव फ्लोर क्लीनर है इससे वेट मॉपिंग और स्क्रबिंग मशिन में इस्तमाल किया जा सकता है इसका डायलूशन है कम गंदी सत्था के लिए 20 ml सोलूशन एक लीटर पानी में ज्यादा गंदी सत्था के लिए 25 ml सोलूशन एक लीटर पानी में इससे कैसे इस्तमाल करें दोस्तों टास्की आर्शिक्स को जरूरत के अनुसार डायलूट कर ले टास्की आर्शिक्स म्यान्यूल क्लीनिक या मशिन में भी इस्तमाल कर सकते हैं यह स्कीन ओईल, स्टेन, डर्ट और वाटर मार्क को निकाल कर जमकदार सपाई करता है जनरल इनफोर्मेशन, फॉर्म लिक्वीड, आर्डर, थोड़ा बहुत खुश्बुदार, कलर, क्लियर ग्रीन, देन्सिटी 25 सेल्सियस, 0.95 to 1.07, पी एच वैल्यू 8.5 to 9.5 यह सबी प्रकार के वाश्यबल सर्फिस पर सेफ है, इसके इस्तमाल से प्लेजर्ण फ्रेश रूम केर फ्रेग्रेंस आता है टस्ट का डॉक्टर के साथ, जितना आप आपका एनवॉल्मेंट बढ़ाएंगे, उतना ही क्लीनी से जुड़े नॉलेज को एन्हांस करेंगे दोस्तो अपने आपको तयार करें, ग्लोबली रिप्रेजेंट करने के लिए तो दोस्तो एक लाइक आपके नाम, चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन भी दबा दे, वीडियो आकिर तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया